हेलो बच्चो आज का मारा टोपिक है नेमिंग ओफ साइनाइड एल आईसो साइनाइड देखिए सबसे पहले हम साइनाइड की नेमिंग देखते हैं साइनाइड जो होता है C triple bond N group होता है और इसका सपिक्स क्या है इसका सपिक्स नाइट्राइल है और देखे इसकी नेमिंग कैसे गरते हैं एक एक्जाम्पल के द्वारा समझते हैं इसको CH3CN देखे इसमें कोई सब्स्टेंट नहीं है हम क्या करेंगे सबसे पहले root word लेंगे क्योंकि सब्स्टेंट तो है नहीं तो एथ और carbon carbon के बीच में जो bonds है वो क्या है single bond है तो हम N लगाएंगे एथेन फिर इसका सपिक्स लगा देंगे एथेन नाइट्राइल एथेन नाइट्राइल इलिया फिर देखें नेक्स्ट एक्जामपल CS3CH2CN यह क्या हो गया प्रोपेन नाइट्राइल प्रोपेन नाइट्राइल ठीक है प्रोपेन नाइट्राइल अब देखें सबस्ट लगाते हैं CH CH3CH2CN अब इसमें क्या करना पड़ेगा आपको नम्बरिंग करने पड़ेगी नम्बरिंग का से करेंगी यहां से जहां functional group है functional group के carbon को number 1 देते हैं 1,2,3,4 अब क्या करेंगे सबसे पहले prefix लेंगे क्यों क्योंकि इसमें सबस्टेंट है तो 3 नम्बर पे कोन है मैथिल 3 मैथिल फिर रूट वर्ड ब्यूट 3 मैथिल ब्यूट फिर एन फिर नाइट्राइल ब्यूटेन नाइट्राइल 3 मैथिल ब्यूटेन नाइट्राइल यह इसका नाम होगए इस तरीके से हम क्या करेंगे, इनके आइप एक name लिख सकते हैं, ठीक है? Simple name के हम बात करेंगे, तो simple name में हम क्या करेंगे? इधर में इनका simple name लिख देता हूँ, simple name, जिसको हम common name बोलते हैं, common name. देखी common name में क्या करेंगे इस group को अलग रखेंगे methyl और फिर cyanide लग देंगे cyanide ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा methyl cyanide methyl cyanide ये क्या हो जाएगा ये isobutyl group है तो इसका common name common name क्या हो जाएगा isobutyl cyanide isobutyl cyanide के लिए अब हम बात करते हैं isocyanide के देखे आई isocyanide की naming कैसे करते हैं isocyanide जो group है isocyanide देखे N triple bond C और इसमें एक covalent bond present रहता है ठीक है एक इसमें covalent bond present रहता है देखे R and C ये कोई compound है इसके दो पार्ट है हमारे पास एक तो alkyl group और दूसरा functional group ठीक है तो इसकी IUPAC naming हम two types से करते हैं IUPAC naming देखो कैसे करते हैं एक तो होता है isocyanide alkyne isocyanide प्लस इसके आगे ये जो R है उसको लिख देंगे alkyne तो name क्या हो जाएगा name हो गया इसका isocyanide alkyne isocyanide alkyne ठीक है दूसरा हम क्या करते हैं इस group को बोलते है carbyl amine ठीक है तो हम लिखते हैं carbyl amine ठीक है अभी देखे ये आइसोसाइन हो carbyl amine दोनों यूज़ करते हैं carbyl amine फिर alkyne प्लस alkyne तो ये हो जाएगा carbyl amine फिर ये 2 टाइपस है ये जो nomenclDe ये किया जाता था ये पुरानी बात है पहले ऐसे करते थे लेकिन आजके हिसको ऐसे करने लगे लेकिन दोनों को ही सही माना जाता है दोनों के दोनों ही किया है बिलकुल correct है एकदम correct है और दोनों ही तरीके से हम numbering यह nomenclature कर सकते हैं अब देखे हम other इसके examples लेते हैं CS3, CH2, CH2 and C अब देखे इसमें ध्यान रखना है जैसे ही हम two carbon से आगे जाते हैं तो हमें numbering करना ज़रूरी होता है यहां से आपन number डालना शुरूर करते हैं वन, टू, थ्री, ठीक है तो कार्बिल अमीन का है, वन नमबर पे है तो हम लिखेंगे वन, कार्बिल, अमीन, फिर यह लिखें न जाएगा आनि, प्रोपेन, वन कार्बिल अमीन, प्रोपेन या फिर क्या करेंगे, वन, आईशो, शाइनो, प्रोपेन इस तरीके से भी हम इसका नेमिंग कर सकते हैं के लिए आगे बड़े देखें, कुछ एक्जाम परस और लेते हैं CH3, CH, CL, CH2, N, C नमबरिंग का से करेंगे, यहां से 1, 2 और 3 अब देखें, अलफा बेटी के लिए ओडर में यह क्लोरो है और यह क्या है, कार्बिल अमीन कार्बिल अमीन, या आईशो, शाइनो देखो, C के बाद में क्या रहा है, H रा है, C के बाद में क्या रहा है A रा है, तो पहले कोन आएगा, कार्बिल अमीन ठीक है तो naming में सबसे पहले क्या लिखोगे 1 कार्बिलमीन 1 कार्बिलमीन 2 क्लोरो ये तो सब्स्ट्टेंट होगे और फिर प्रोपेन प्रोपेन के लिए इस तरीके से इसके naming करेंगे तो ध्यान मिखना ये कार्बिलमीन ये आईसो साइनो ग्रुपेना, अईसे सब्स्ट्टेंट इसको काम میں लिया जाता है, के लिए ऐसे इसका जो सब्स्टेंट होता आईसो नाइट्रेल होता है, लेकिन उसको बहुत पहले काम में लिया जाता था, उससे बहुत पहले naming की जाती थी आज कर इस तरीके से करते हैं कार्बिल्यमीन मानके या फिर आईसु साईन। एजसस्टेंड्ट मानकर के इसकी नेमेह की जाते हैं के लिए अब देखे इनकी Common Naram की बात करता है Common Namin के किस तरीके से रखे जाते हैं Common Name Common Name के लिए CS3NC CS3NC तो देखो इसको कैसे लिखो गया यह मेथिल है और यह आईसो साइनाइड है तो आप क्या करेंगे मेथिल को अलग लिख देंगे मेथिल आईसो साइनाइड मेथिल आईसो साइनाइड यानि यह ग्रूप अलग से लिखा जाएगा और यह अलग से लिखा जाएगा फंक्सलोगूब का नाम iso-sin । अलग से और मेथल पहलेा जाएगा। ऐसे देखे। CS3CH2nc तो इसमें क्या करोगे। यह हुग गया अझए टिल और फिर आई सो शानय तो इसका नाम क्या हुग या। एथिल आईसो साइनाइड एथिल आईसो साइनाइड के लिए फिर देखिए एक तरीका और है नम्बरिंग नेमिंग का कोमन नेमिंग का देखिए CS3NC इस तरीके में जो मैं बता रहा हूँ उसमें क्या करते हैं जो आईसो साइनाइड फंक्सनल ग्रूप है उसके कारदन को भी हम क्या करते हैं काउंट कर लेते हैं तो 1 और ये कितने हो गए 2 हो गए लेकिन अब मैथिल एथिल नहीं लिखेंगे अपन फॉर में एसीट प्रॉप व्यूट इनका यूज़ करेंगे तो ये क्या हो गया एसीट दो कारबन अना ठीक है तो एसीटो आईसो नाइट्राइल एसीटो आईसो नाइट्राइल ये भी क्या है कॉमन नेम है ठीक है जैसे हम ले रहे हैं सीटो आईसो नाइट्राइल ये इनके कॉमन नेम की बात हो गई ठीक है देखिए क्यों मेरे 5 है निक्तराइल थे प्रœस्ट आइट्रण देख श्ट defया उड़्याई लड़्याज़ सब इक्स क्या रहेगा इसका सब इक्स होगा अल एच सी एच ओ कोई सब्स्ट्रेंट नहीं है तो हम क्या लिखेंगे अब सब्स्ट्रेंट नहीं है तो रूट वर्ड रूट वर्ड क्या रहेगा मैथ ठीक है रूट वर्ड के बाद में primary suffix carbon, carbon, single bond तो ऐसे condition में क्या लगा होगे N और फिर subix का secondary suffix functional group का L तो ये क्या हो जाएगा methanol methanol इस E को हटा देंगे क्योंकि आगे वो वल आ रहा है इसले इस वो हटा देंगे methanol हो जाएगा ये ऐसे देखे CS3 CHO क्या है रूट वर्ड एथ ठीक है carbon, carbon के बीच में single bond है ethane और फिर ethanol CS3 CH2 CHO क्या जाएगा 3 carbon है तो propanel ठीक है next example CS3 CH CH CL CH2 CHO अब आपको numbering करने पड़ेगी तो one number कहां देंगे one number देंगे functional group की carbon को one two three four तो three के उपर को ना गया chloro तो नाम हो जाएगा three chloro three chloro फिर root वर्ड आएगा prefix के बाद में root वर्ड गया है but फिर carbon carbon की बेच में सभी single bond है तो butane और फिर secondary prefix three chloro butane इसका नेम हो गया के लिए CS3C CH3 CH3 CH CL CHO देखे numbering करेंगे one two three four के लिए अब हम लिखेंगे substance को सब के पहले वह यह C से सुरू होता है यह M से सुरू हो रहा है तो सबसे पहले C वाला लिखे एग क्लोरो तो two chloro two chloro three three dye methyl क्यों क्योंकि two substance है dye methyl two chloro three three dye methyl फिर क्या जाएगा root word but फिर N primary sebix और ul two chloro three three dimethyl butanil इसका नाम होगया के लिए अब बात करते हैं ketones की की तूंस सी डबल बॉन्ड ओ सफिक्स इसका ओन देखे की टोन की खास बात है कि यह हमेशा जो ग्रूप सी डबल बॉन्ड ओ है इसके दोनों तरफ यानि एलकिल ग्रूप होंगे कार्बन होगा दोनों तरफ ठीक है हमेशा तो एक कितन और इसका जो नेम है वो क्या होगा 1,2,3 कार्बन है कोई सबस्टेंट नहीं है तो ठीकार्बन प्रॉप ठीक है फिर कार्बन कार्बन के बीच में सभी क्या है सिंगल बोंड है तो ऐन ठीक है और यह ठीगा यहां से क्यों ठीगा क्योंकि आगे सपिक्स में वोवल है तो प्रोपे नौन ठीक है लेकिन इसका जो कॉमन नेम है वो वेरी फेमस नेम है और वो नेम क्या है और पेमस इसका इसका चीप अब क्या लेखेंगे हम देखें क्या नेम क्या है नहीं है फोर कार बने तो रूट वर्ड क्या जाएगा ब्यूट ठीक है फिर प्राइमरी सपिक्स एन और सेकंडर सपिक्स ओन ब्यूटेन ओन फोर कारबन तक इसमें नंबरिंग करने की रिक्वाइरमेंट नहीं होती ठीक है वैसे हम अब तक ये देखते आ रहे हैं कि जो भी ऐसे फंक्स्टल ग्रूपाई जिनले कारबन है तो उनमें हमने निंबरिंग नहीं कि लेकिन ये क्या है बीच में आ रहा है और बीच में आने अकान इसमें numbering करनी पड़ेगी after 4 carbon after 4 carbon क्यों यहां तक तो देखो क्या था यहां से आप numbering करते 1, 2 तो 2 पे आता बाइदर बाइदर यहां यह होता तो इधर से 1, 2 पे होता लेकिन अब जैसे 4 carbon से आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने पर हमें numbering करनी पड़ेगी इसकी location बताने पड़ेगी देखिए CS3, C double bond O, CH2, CH2, CH3 एक compound यह है, दूसरा यह है SkySomer, CS3, CH2, C double bond O, CH2, CH3 यह है अब देखिए numbering की requirement क्यों है, क्योंकि यहाँ देखिए 2 number पे और यहाँ 3 number पे आ गया यह तो इसकी location बताने के लिए हमें numbering करना जुरूरी है तो numbering किस side से करेंगे जिस side से functional group क्या हो nearest हो, तो इस side से nearest है तो 1, 2, 3, 4, and 5 ठीक है और इसमें 1, 2, 3 पे है इधर भी 1, 2 और 3 पे है, तो कहीं भी आप लगा सकते है 1, 2, 3, 4, 5 किसी भी side से numbering कर दीजिए अब देखिए, कैसे लिखेंगे कोई substance इसमें नहीं है तो root word आजाएगा, paint ठीक है, सारे carbon, carbon के बीच में single bonds है, तो n और फिर देखिए, 2 number पे on है, on है, तो 2 on आएगा यह, या फिर इसको हम ऐसे लिख सकते है 2 paint on ठीक है, 2 paint on इसको लिख सकते हैं, अब यह क्या बजाएगा, यह बजाएगा paint और 3 number पे on है, यानि group है functional group, तो 3 on, या फिर क्या लिख देंगे 3 पेंटे नौन 3 पेंटे नौन clear, next example लेते हैं, इसके CCL3 C double bond O CH3 इसका देखे, आवी पेंटे नाम लिखते हैं इसमें numbering करने पड़ेगी 1, 2, 3 देखे, ऐसा numbering क्यों किया, हमने 1, 2, 3 इदर से क्यों नहीं किया, व्योंकि यहाँ इस carbon के उपर 3 substance present है, clear तो substance present भी functional group तो इदर से भी 2 number पे इदर से भी 2 पे हैं, but functional group present, sorry, substance present तो उनको list number मिलना चाहिए इसको तो दोनों साइड से, वोग साइड से two number मिल रहा है, ठीक है? तो आप क्या लिखेंगे? सबसे बिले हम लिखेंगे substance को, तो यह क्या जाएगा? 1, 1, 1 ट्राइ क्लोरो 1, 1, 1, ट्राइ क्लोरो क्यों? क्योंकि 3 टाइम क्लोरो ग्रूप है तो 1, 1, 1, ट्राइ क्लोरो और फिर कितने कार बने? 3, तो 2, N और फिर, ON तो 1, 1, 1, ट्राइ क्लोरो प्रोपेनोन हो गया यह क्लियर? नेक्स्ट देखें एक्जाम्पल CH3, CH BR C double bond O CH2, CH2 CH3 अब इसमें देखें नम्बरिंग किस साइड से करें? 1, 2 और 3 प्यार है इदर से 1, 2, 3 और 4 प्यार है तो इदर से करेंगे नम्बरिंग, ठीक है? तो 1, 2, 3, 4, 5 और 6 सब से पहले किसको लिखें? सबस्टिट्वेंट को याने 2 BROMO 2 BROMO फिर root बड़ा जाएगा HEX primary से fix क्या आएगा? N, क्योंकि सारे के सारे single bond है carbon carbon के बीच में तो hexane ठीक है? और फिर 3 नम्बर पे को न है? ketone group 3 नम्बर पे है तो 3 on तो 2 BROMO hexane 3 on clear? ये हो गया naming किसकी? ketone की इसके बाद बात करते हैं हम alcohol अल्कोहल अल्कोहल क्या होगा? all देखे एक्जामपल लेते हैं CH3OH अब देखे इसमें कोई substituent नहीं है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? इसका root word लेंगे one carbon है तो math ठीक है? फिर carbon carbon की बीच में कोई double bond नहीं है तो क्या आएगा? N और फिर secondary suffix all methane clear? second देखे CS3CH2OH इसमें भी कोई substituent नहीं है तो क्या करेंगे? सबसे पहले root word और root word क्या आएगा? to carbon है तो eth फिर carbon carbon की बीच में सारे के सारे single bond है तो ethane और last में क्या आएगा? secondary suffix all ethane all फिर एग्जाम्पल देखे CS3CHCH3CH2OH अब हमें numbering करने पड़ेगी numbering कौन सी side से करेंगे? जीदर functional group nearest हो तो यहां से number डालेंगे 1, 2, 3 अब देखें इसमें substituent भी present हो तो सबसे पहले substituent का prefix लिखेंगे तो 2, methyl फिर root वड़ाएगा probe 3 carbon है probe और सारे के सारे carbon कार्बन के बीच में single bonds present है तो propane और फिर 1, all 2 carbon के बाद में आपको OH की location बताने की ज़रूत पड़ेगी क्योंकि OH फिर यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है यांनि 1 number भी हो सकता है, 2 पर भी हो सकता है clear? तो इसके बाद में हमें location बताने की need होगी next example देखिए देखिए इसमें numbering करना पड़ेगा कौन से side से? यहदर OH nearest to 1, 2, 3 और 4, clear? कोई subsequent है? नहीं है नहीं है तो क्या होगा? root word आएगा से उसे पहले 4 carbon है तो 4 carbon के लिए क्या जाएगा? but फिर सारे के सारे क्या है? single bond है, तो n और फिर 2 number पे कौन है? OH group तो ol, 2ol, butane, 2ol या फिर आप लेख सकते हैं 2 butanol 2 butanol, clear? या फंक्शनल ग्रूप है? थायोल SH देखिए ये फंक्शनल ग्रूप जो है वो सेम है कि इसके एलकोहल के, एलकोहल के जैसा है और इसका जो सपिक्स होगा वो होगा थायोल के लिए देखिए example CS3S H CS3S H carbon कितने है one carbon है कोई सब्षन नहीं है तो मैथ आ जाएगा मैथ फिर carbon carbon के बीच में कोई double bond नहीं है तो N तो मैथेन और फिर इसका सफिक्स आ जाएगा मैथेन थायोल लेकिन देखिए यहाँ E आएगा last में क्यों आएगा क्योंकि आगे वो वल नहीं है मैथेन थायोल हो जाएगा सेकिन देखिए CS3CH2SH यह क्या हो जाएगा कोई सब्षन नहीं है तो A और कोई carbon करबन के बीच में double bond triple bond नहीं है तो एथेन थायोल एथेन थायोल next example CS3CH यहाँ लग गया SH और यह CH3 अब देखिए नम्बरिंग करना पड़ेगा आपको 1,2,3 इदर से करो तो भी वही बात थी दो नम्बर पे बोना रहा है SH थायोल गरो पा रहा है तो अब क्या करेंगे कोई सब्ष्टेंट नहीं है तो root वड़ा जाएगा प्रोप और carbon-carbon के बीच में जो bonds है वो सारे के सारे single bonds है तो प्रोपेन ठीक है और फिर 2 नम्बर पे को नहीं है थायोल प्रोपेन 2 थायोल ठीक है 2 का पहले भी लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं 2 प्रोपेन थायोल किलियर फिर देखिए सब्स्ट्ट लगाते हैं CH3CH CH3 CH2 CH SH और CH3 अब देखिए नम्बर इंग किस साइड से करेंगे आप नम्बर इंग करेंगे functional group वाली साइड से ठीक है तो यहां से 1 2 3 4 and 5 एक सब्स्ट्टेंट है इसमें 4 नम्बर पे तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे सब्स्ट्टेंट का prefix यानि 4 methyl फोर methyl फिर क्या आएगा root word paint और सारे के सारे single bonds है कारवन कारवन की बीच में तो एन ठीक है और फिर 2 नम्बर पे को ने थायोल तो 2 थायोल यह इसका नेम हो गया clear next देखे next function group है अपना amine next है amine इसका suffix क्या होगा suffix भी होगा amine clear देखे naming कैसे करेंगे CH3 NH2 तो देखे एक ही कारवन है कोई substance नहीं है तो ऐसी condition में क्या करेंगे root word लेंगे math और कारवन कारवन की बीच में कोई double bond, triple bond नहीं है तो N methane और फिर amine amine, methane, amine देखे यहां से हमने E को remove कर दिया क्यों कर दिया क्योंकि आगे एवोवल है यह वोवल है इसलिए E को हमने remove कर दिया यहां से second देखे CH3 CH2 NH2 कोई substance नहीं है कितने कारवन है 2 तो root word क्या आएगा eth फिर carbon carbon की बीच में सारे के सारे single bond है तो ethane और फिर amine ethane amine ठीक है यहां तक हमें location बताने क्या आव सकता नहीं होती है लेकिन अब हमें location बतानी पढ़ेगी इसके बाद में ठीक है तो अब हमें functional group की location बतानी पढ़ेगी देखें cs3, ch, nh2, ch3 अब numbering करना पढ़ेगा 1, 2 और 3 दोनों तरफ से कहीं भी कर सकते हैं इसी का दूसरा isomer है cs3, ch2, ch2, nh2 अब इसमें numbering कि साइड से करेंगे functional group कि साइड से 1, 2 और 3 अब देखें name लिखते हैं कोई substantive में नहीं है फिलाल तो हम सबसे पहले root word लेखेंगे root word कि आएगा probe क्योंकि 3 carbon है और carbon carbon के बेज़े हैं और 2 नमबर पे कोई है amine propane 2 amine और इसको हम ये भी लेख सकते हैं 2 propane amine propane amine ठीक है इसको क्या लिखेंगे प्रो थ्री कार्बने in क्योंकि सभी के सभी सिंगल अबोंडर कार्बन कार्बन के बीच में propane 1 amine ठीक है या हम लिखेंगे इसको 1 propane amine या हम लिखेंगे अब देखेंगे कुछ नेम्स जो हैं वो अलग तरीके से मदलब इसमें क्या होता है नाइट्रोजन के उपर सब्स्ट्रेंट लगा दिये जाते हैं यह एं यहां से मैंने क्या किया एक इसमाने होते हैं अब देखिए इसमें क्या होगा जो long chain होगी उस long chain को आप parent chain मानेंगे सब्स्ट्ενट मानेंगे तो यहYour इसमने क्या मान ल्या सबसे पहले सब्स्ट्εν को लिखेंगे और सब्स्ट्εν कहां ऐड है वह एड है nitrogen के उपर तो हम लिखेंगे N-methyl जैसे amide के अंदर करते थे N-methyl और फिर parent chain के उपर आजाओ, parent chain में कोई substrand नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे root word लेंगे, root word क्या आएगा eth methyl, sorry N-methyl, eth, फिर N आएगा आगे, N क्यों, क्योंकि carbon, carbon के बीच में सारे सारे क्या है, single bond है तो ethane, amine clear? next example देखिए, N-methyl, methane नहीं हो गया, इसके बाद में देखिए CS3, CH2, CH2 N CS3, CH3 तो man chain कौन सी होगी, जो longest होगी, उसको man chain मानेंगे बाद की substrand हो जाएगा, तो इसका name क्या हो जाएगा, N-N क्योंकि two time क्या है substrand है, तो N-N dimethyl और देखिए, साथ में numbering भी करना पड़ेगा, क्योंकि location बतानी पड़ेगी, two carbon से ज्यादा होते ही one, two और three के उपर ठीक है, तो one number पे कौन है amine है तो N-N dimethyl फिर इसके बाद में क्या लेख सकते है root word probe फिर N और फिर one amine propane, one amine या फिर इसको ऐसे भी आप लेख सकते है N-N dimethyl one propane amine के लिए एक एकजमपल ओड़ लेते हैं इसका CH3CH2 CH2 N CH3 और C2H5 देखे, longest chain कौन सी है ये वाली तो इसको आप क्या माल लेंगे parent chain मानेंगे और numbering कर देंगे 123 ठीक है, बाकी जो substance है उनको alphabetic के लिए order में arrange कर देंगे ये M से सुरू होता है methyl और E से सुरू होता है ethyl तो हम क्या लिखेंगे एन एथिल एन एथिल एन मेथिल फिर mention में आ जाईए substance complete होगे कितने कारबन है 3 है तो क्या जाएगा प्रो फिर आदार सिंगल बॉन तो प्रोपेन और फिर one amine clear ये हो गई amine is complete इसके बाद ether को और देखते है ether ether क्या होता है आर ओ आर देखिए ether को as a substant treat किया जाता है ठीक है तो इसमें ये आर और यार same भी हो सकते हैं और different भी हो सकते हैं तो ये two type के होगे एक तो symmetric और दूसरा asymmetric पहले हम बात करता है symmetric की CH3 OCH3 दोनों alkyl group same है तो ऐसी condition में क्या करेंगे एक alkyl group को तो आप क्या मानेंगे substituent ये तो क्या हो गया substituent और दूसरा क्या हो गया ये alkyne हो गया दूसरे वाले क्या मानेंगे आप alkyne मानेंगे ठीक है तो देखिए ये क्या हो गया methyl के साथ में oxygen तो इसका name क्या हो गया methoxy सबसे पहले किसको लिखेंगे? सबस्ट्यूइंट को, तो मेथोक्सी और फिर इसके बाद में एलकेन, एलकेन देखो, वन कारबन का है और सिंगल बोंड है, तो क्या जाएगा? मीथेन, तो इसका नेम क्या हो गया? मीथोक्सी मेथेन, ऐसे देखें, दूसरा एक्जामपल लेते हैं, CS3CH2OCH2CH3, इसे भी दोनों एलकेन गुरुप से हम है, तो किसी एक को तो आप क्या मानेंगे? सबस्ट्यूइंट और दूसरे वाले को मेन चेन यान के एलकेन मानेंगे, ठीक है? तो देखें, यह क्या हो जाएगा? एथोक्सी, टूकार बना, तो एथोक्सी हो गया, तो यह हो गया, एथोक्सी, ठीक है? और उसके बाद में मेन चेन में आ जाएगे, टूकार बना, तो यह क्या हो गया? एथेन, एथेन क्यों हो गया? यह टू कार बने तो A था गया और सारे के सारे इसके अंगलबॉंड प्रिजेंट देतो A ना गया तो यह हुए इथोक्सी एथेन अब हम बात करते हैं S मेट्रिक की S मेट्रिक को किस तरीके से लिखेंगे देखो यह एक difference है इस asymmetric में क्या करेंगे जो long chain होगी ना उसको तो आप क्या मानेंगे parent chain ऐसको तो आप क्या मानेंगे Där और जो small chain है उसको आप क्या मानेंगे substituent मानेंगे clear अब देखिए इसमें substituent क्या हो जाएगा mythoxy और two carbon बने तो क्या हो गया ethane mythoxy ethane clear इस तरीके से मैं numbering करेंगे कुछ एक example लोड़ लेते हैं CH3 CH2O CH2 CH2 CH3 man chain में carbon more than one होने के बाद में आपको numbering करना जरूरी हो जाता है तो ये man chain मानेंगे 3 carbon की है और ये substituent मान लेंगे तो यहां से आप numbering करेंगे 1, 2 और 3 तो ये क्या हो गया ये substituent हो गया क्योंकि small chain है तो इसका नाम क्या हो गया ethoxy ठीक है तो compound का नाम क्या लिखोगे 1 ethoxy क्यों क्योंकि 1 number carbon पे ये substituent लगा हुआ है तो कितने carbon अपने पास में 3 carbon है तो pro और सारे के सारे single bond है तो propane 1 ethoxy propane हो जाएगा clear जाएब जाएब